So hey everyone, welcome to my channel. तो कैसे हो सभी लोग? तो I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त में आप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। काफी दिनों से आप लोग सोच रहे थे कि भैया गायब कहाँ हो गए, पहले चैप्टर पढ़ा कर। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरी तबीयत खराब हो गई थी दोस्तों, और अभी काफ़ी ज़्यादा मैं उसी चक्कर में परेशान था, तो मैं वीडियोस नहीं ला पा रहा था। बट अब पूरी कोशिश रहेगी कि सीयूईटी का कंटेंट हम लोग जल्दी जल्दी कवर अप कर सके, एग्जाम से पहले तक के हम लोग सारा कंटेंट कवर अप करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो इस प्यारे से वीडियो में आपका स्वागत है, जहां पे हम लोग सेकंड चैप्टर को कवर अप करने वाले हैं। अगर आपने पहला चैप्टर सीयूईटी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखे तो जाके जरूर देख लेना, आई बटन पे आपको दिख गया होगा। इसके साथ साथ आज हम लोग कवर अप करने वाले सेकंड चैप्टर को डिटेल में ONESHOT के साथ साथ MCQs को। और ये चैप्टर बहुत ईजी सा है, डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जैसे आप लोग को क्लास ट्वेल्थ में डर लगा था इस चैप्टर से, इसमें बिल्कुल नहीं लगेगा, टेंशन नहीं लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस दमदार से वीडियो को। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्यार सपोर्ट जैसे आप हमेशा से दिखाते हुए आए वैसे दिखाते जाए, और लाइक बटन को दबाने के साथ साथ अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे सेकंड चैप्टर को, जो रहने वाला है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस, और इसको CUET 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से स्पेसिफिकली हम लोग देखने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोग मुझे इंस्टा में जरूर फॉलो अप कर लेना, साथ ही साथ टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन कर लेना, सारी क्लास की अपडेट्स वहां मिलते रहती है। अनअकैडमी में ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इन सभी के क्लासेस के रिगार्डिंग मैं आप लोग के लिए ढेर सारी फ्री क्लासेस एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से लेते रहूंगा। तो इन सभी को आप लोग फॉलो अप जरूर कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। साथ ही साथ इस चैप्टर के नोट्स डाउनलोड करने के लिए तो आप लोग को मेरी वेबसाइट में जाना होगा, वहां से जाके आप लोग नोट्स को डाउनलोड कर पाओगे। साथ में अगर मैं बात करूं कि आप लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो ये कंटेंट जो रहने वाला है ये पूरा का पूरा आप लोग का सीयूईटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग के लिए रहने वाला है सेकंड चैप्टर। आगे बढ़ते हैं भाई। आगे बढ़ने से पहले आपको मालूम होगा सेगमेंट हमारा दो पोर्शन में, एक ONESHOT वाला और लास्ट में हम लोग देखने वाले हैं एमसीक्यू का पोर्शन। आगे बढ़ने से पहले एक और चीज मैं आप लोग को बताना चाहता हूं। देखो ONESHOT में आप लोग को डेरिवेशन नहीं आने वाला है स्पेसिफिकली सीयूईटी में। सीयूईटी में कॉन्सेप्ट में अच्छे से फोकस करना है, फॉर्मूलेज पे ध्यान देते हुए चलना है, क्योंकि न्यूमेरिकल बनेंगे आप लोग के लिए, ठीक है भाई। तो चलिए शुरू करते हैं ONESHOT के साथ। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हो, सबसे पहला जो हमारा टॉपिक निकल के आता है इस चैप्टर से वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है या इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या होता है। क्लियर है भाई? सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखिर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल डिफरेंस है क्या चीज। मान लो ये आप लोग को येलो कलर की जो दिख रही है that is the electric field. इस इलेक्ट्रिक फील्ड में मैंने पॉइंट नंबर वन पे एक टेस्ट चार्ज को रख दिया। क्लियर दोस्त? हाँ या ना? अब ये टेस्ट चार्ज अपने आप किस तरफ जाएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ। लेकिन मुझे क्या करना है, जानबूझ के इसको पॉइंट वन से पॉइंट टू के पास लेकर आना है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो जब ये पॉइंट वन पे था तो यहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू कुछ डिफरेंट रही होगी, मान लो वो we one रही होगी, और अगर मैं इसको उठाकर यहां से यहां लेकर चले जाऊं तो जहां पे पहले वो टेस्ट चार्ज था, वहां पे पोटेंशियल की वैल्यू डिफरेंट थी, लेट से V1 थी। अब इसको उठा के मैंने यहां से यहां लेकर चला गया तो इसकी पोटेंशियल की वैल्यू क्या हो गई, V2 हो गई ना, मतलब डिफरेंट हो गई ना, चेंज हो गई ना। तो इन दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल का डिफरेंस डेवलप हो जाता है। बेसिक सी बात कहूं तो जहां पे पहले था वहां पे पोटेंशियल की वैल्यू डिफरेंट रही होगी, अब जहां पे लेकर आ गए वहां पे डिफरेंट हो गई। तो हमें एक्चुअल में पता करना है कि यार इस स्पेसिफिक चार्ज की वजह से पोटेंशियल का कितना डिफरेंसेस आ रहा है, कितनी यहाँ पे वैल्यू पे डिफर हो रहा है। मेरे ख्याल से आप लोगों को क्लियर है। सेम वही कॉन्सेप्ट ना कि घर पे रह के आप जेडब्ल्यू की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपके मम्मी पापा ने कोटा में भेज दी, तो घर पे रहकर कोटा में रहकर कितनी प्रिपरेशन हो रही है वो देखा जा रहा है। वो बात अलग है कि आप सेवन वंडर पार्क में किसी के साथ घूम रहे हो, वो बात अलग है, पढ़ाई घर पे ज्यादा हो रही थी शायद। तो मेरे ख्याल से तुम लोग को यहाँ तक कॉन्सेप्ट समझ में आया। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल डिफरेंस होता क्या है कि जब किसी स्पेसिफिक टेस्ट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर उठाकर लेकर आया जाए तो पहले वाले पॉइंट और दूसरे वाले पॉइंट के बीच में पोटेंशियल का क्या डिफरेंस निकल के आ रहा है, that is the electrostatic potential difference. इसको निकालने के लिए जो आप लोग का फॉर्मूला होगा वो होगा del V which is equal to external work done जो स्पेसिफिक टेस्ट चार्ज पे लगाया गया, जिसके थ्रू उसको एक नोन पॉइंट से एक नोन पॉइंट तक के लेकर गया, अपॉन टेस्ट चार्ज की वैल्यू। क्लियर दोस्तों, यहाँ पे डेल we है मतलब क्या V2 minus V one या फिर फाइनल माइनस इनिशियल हो जाएगा। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ अगला है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल। तो याद रखना इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल किसी सिंगल पॉइंट के लिए नहीं निकाला जा सकता। देखो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल डिफरेंस निकाला जा सकता है, डिफरेंस दो लोगों के बीच में ही होगा या दो पॉइंट के बीच में ही होगा। कंपैरिजन जब भी होगा नंबर के बीच में, आपको मतलब आपके पापा कंपेयर कर रहे किसी से तो शर्मा जी के लड़के से ही कंपेयर किया जाएगा ना, दो स्पेसिफिक एंटिटी के बीच में तो सेम टू सेम। पोटेंशियल को आप सिंगल के लिए नहीं निकाल सकते हो, यहाँ पे डिफरेंसेस निकालना रहता है। तो आप लोग जानबूझ के क्या करोगे, एक स्पेसिफिक पॉइंट को इन्फिनिटी पे ले लोगे और वहां से टेस्ट चार्ज को उठा के लाओगे एक स्पेसिफिक पॉइंट में। मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैंने टेस्ट चार्ज को उठा के लाया कहां से, इन्फिनिटी से उठाकर लेकर आया, इन्फिनिटी से उठाकर लेकर आया किसी स्पेसिफिक दूसरे पॉइंट पे जो कि एक नोन पॉइंट है। तो सीधी सिंपल बात, जहां से उठा के लाया वहां पे पोटेंशियल कितना होगा, वी इन्फिनिटी, और वी इन्फिनिटी की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। और जहां से उठा के मैंने किसी स्पेसिफिक पॉइंट पर लेकर आया तो वहां एक नोन पॉइंट होगा V2 या वी, हाँ या ना। देखो जानबूझ के ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू सिंगल के लिए तो निकाल नहीं सकते ना, हमें हमेशा दो पॉइंट के लिए निकालना पड़ेगा, लेकिन हमें एक के लिए निकालना था तो हमने कहा चालाकी करें, हमने जो पहला पॉइंट है वो जानबूझ के इन्फिनिटी लिए, सो that infinity भी पोटेंशियल की वैल्यू जीरो मिलती है, और जब भी आप लोग V two minus V one लिखोगे तो ये वाली वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो आप लोग का स्पेसिफिकली सिर्फ एक के लिए निकल के आ जाएगा पोटेंशियल। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की वैल्यू क्या होती है, जब भी किसी स्पेसिफिक टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से किसी एक नोन पॉइंट पर लेकर आते हैं against the electrostatic force external work done लगा के, तो जो पोटेंशियल डेवलप होता है वो होता है V which is equal to work done upon test charge. Potential difference और पोटेंशियल में मेजर जो डिफरेंस है वो क्या है, उनके डीवी और यहाँ पे वी है, बस और कुछ नहीं। यहाँ पे सिंगल एंटिटी के लिए निकाला जा रहा है, यहाँ पे दो पॉइंट के लिए, लेकिन इसको निकाला नहीं जा सकता, जानबूझ के हमने इन्फिनिटी पे रखे थे।
क्लियर है दोस्तों? तो अगला हमारा टॉपिक है जिसका नाम है electric potential due to a point charge. जैसे आप लोग को याद होगा पहले वाले चैप्टर में हमने क्या करे थे, एक पॉइंट चार्ज के करीब में टेस्ट चार्ज को लेकर आए थे और पता करे थे इस टेस्ट चार्ज पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी लग रही थी। सेम टू सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है कि एक पॉइंट चार्ज के करीब में टेस्ट चार्ज को लेकर आएंगे इन्फिनिटी से उठाकर और ये पता करेंगे कि कितना पोटेंशियल की वैल्यू डेवलप हो रही है। तो कितना पोटेंशियल की वैल्यू डेवलप होती है आप लोग को डायरेक्टली कंक्लूड करते हुए ये समझना। तो जो पोटेंशियल यहाँ पे डेवलप हो रहा है वो है K Q upon R, that is also called as one upon four pi epsilon naught Q by R. याद रखिएगा जब भी टेस्ट चार्ज को इन्फिनिटी से उठाकर पी पॉइंट पर लेकर आया जाएगा तो हमेशा एक चीज याद रखना, इस टेस्ट चार्ज पे पॉइंट चार्ज की वजह से फोर्स लगेगा। कौन सा? Electrostatic force, one upon four pi epsilon naught Q one Q two मतलब क्यू नॉट अपॉन आर का स्क्वायर, हाँ या ना, तो उतना फोर्स लगेगा। तो आप समझने की कोशिश करें, जब टेस्ट चार्ज को उठा के यहाँ से यहाँ लेकर आए तो टेस्ट चार्ज यहाँ पे आ गया। अब जैसे ही टेस्ट चार्ज यहाँ पे आएगा तो फोर्स लगाएगा पॉइंट चार्ज, तो ये हल्का सा डिस्प्लेस होगा। आपको उस टेस्ट चार्ज को यहाँ पे बैठा के रखना है, तो उतना फोर्स लगाना पड़ेगा जितना ये पॉइंट चार्ज इस पे लगा रहा है। मतलब कितना लगा रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगा रहा है, तो सेम टू सेम उतना ही इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का एक्सटर्नल फोर्स अगर आप लगा दोगे तो ये पॉइंट चार्ज यहीं पे बैठा रहेगा। सीधी सिंपल बात है यार, आपको नेहा ने कैफे में पकड़ ली रिया के साथ, तो रिया और नेहा अगर सेम फोर्स लगाएगी तो आप एक ही जगह पे बैठे रहोगे ना, सेम वही कॉन्सेप्ट। तो यार याद रखिएगा इतना पोटेंशियल यहाँ पे डेवलप होता है, काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आपसे मैं कहूँ कि मान लो एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, डाइपोल के बारे में मुझे नहीं लगता है कि आप लोग को पता नहीं होगा, फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़े। कमेंट बॉक्स में बताओ जरा what do you mean by electric dipole और इलेक्ट्रिक डाइपोल की स्ट्रेंथ को कैसे मेजर किया जाता है, कमेंट बॉक्स में बताना, समझ में आया। और इलेक्ट्रिक डाइपोल की डायरेक्शन क्या है ये भी बताया। तो मान लो ये है आप लोग का इलेक्ट्रिक डाइपोल, दिख रहा है इलेक्ट्रिक डाइपोल। जब भी कोई दो चार्जेस को सेपरेट कर दिया जाए एल एल डिस्टेंस से तो एक डाइपोल क्रिएट हो जाता है। हम क्या कर रहे हैं, इस स्पेसिफिक डाइपोल की एक्सियल डिस्टेंस पर पता करना चाहते हैं कि आखिर पोटेंशियल की वैल्यू कितनी निकल के आ रही है। और सेम टू सेम इसके इक्वेटोरियल पॉइंट पे भी पता करना चाहते हैं कि यहाँ पे एक्चुअल में पोटेंशियल की वैल्यू कितनी निकल के आ रही है। अब आप कहोगे भैया पहले चैप्टर में भी तो किए थे, हाँ जी, इसके एक्सियल पॉइंट पे वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड पता किए थे, इसके इक्वेटोरियल पॉइंट पे वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड पता किए थे, याद है। सेम टू सेम यहाँ पे पोटेंशियल पता करना है। तो इसके डेरिवेशन से कंक्लूड ये होता है कि यार एक्सियल पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकल के आती थी वो कितनी आती थी, one upon four pi epsilon naught two P upon X की पावर थ्री। यहाँ पे कितना निकल के आता है, वो आता है one upon four pi epsilon naught P upon X की पावर टू। याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ इक्वेटोरियल के लिए, तो इक्वेटोरियल के लिए यहाँ पे जो वैल्यू निकल के आती है पोटेंशियल की वो जीरो आती है, और वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आती थी one upon four pi epsilon naught P upon X की पावर थ्री। मेरे ख्याल से क्लियर है। तो ये चीजें आप लोग को पता होना चाहिए। इसके अलावा मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि यार देखो, मान लो कि आप लोग का इलेक्ट्रिक डाइपोल है, दिख रहा है सबको, हाँ या ना। इस इलेक्ट्रिक डाइपोल के मान लो कोई भी आर्बिट्री पॉइंट पर, अभी तो हम लोगों ने समझे कि यार एक्सियल डिस्टेंस पे पोटेंशियल की वैल्यू इतनी होती है, अब फिर उसके बाद माने कि यार इक्वेटोरियल पे इतनी होती है। अब मान लो कि यार इस डाइपोल के इस स्पेसिफिक अननोन थीटा एंगल कुछ भी है उस पे कितनी वैल्यू आएगी, तो याद रखिएगा उसके लिए आपको स्पेसिफिक फॉर्मूला याद होना चाहिए, वो होता है one upon four pi epsilon naught P upon X की पावर टू।
और साथ में आता है इनटू में कॉस थीटा। ये जो कॉस थीटा है, यहाँ पे जो स्पेसिफिकली थीटा है वो डिफाइन करेगा कि यार मान लो ये 30 डिग्री दिया हुआ और आपको कहा गया 30 डिग्री पे निकाल के देखो जरा पोटेंशियल की वैल्यू क्या आ रही है, तो आप लोग इस फॉर्मूले से निकाल सकते हो। ये न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। इसका डेरिवेशन का आप लोग को कुछ पूछा तो जाने वाला है नहीं, तो याद रखो इससे पहले वाले पूछे ना पूछे, लेकिन ये चीज आपको मालूम होना चाहिए। इस फॉर्मूले में अगर देखो ध्यान से ऑब्जर्व करना, अगर मैं थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री पुट करता हूँ तो कॉस जीरो कितना होता है, बताओ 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 <laughs> कितना होता है, वन होता है ना। तो कॉस जीरो जब वन हो जाएगा तो आप लोग का देखो सेम यही वाला बन जाएगा। ध्यान से ऑब्जर्व करना, देखो कॉस जीरो वन, तो वैल्यू क्या कितनी बनी, के पी अपॉन एक्स की पावर टू, तो क्या एक्सियल बन गया। और अगर मैं कॉस की वैल्यू 90 डिग्री पुट कर देता हूँ, मतलब इक्वेटोरियल वाला केस, और कॉस 90 जीरो, तो मतलब v की वैल्यू जीरो। समझ में आया? और इसके बीच में कोई भी पॉइंट मिल जाए तो आप लोग पोटेंशियल की वैल्यू कैलकुलेट कर पाओगे। मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद अगर मैं बात करूं, जैसे आप लोग को याद होगा सुपरपोजिशन हमने निकाले थे इलेक्ट्रिक फोर्स का, फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड का, मतलब सुपरपोजिशन क्या था, एल्जेब्रिक सम कर दो या वेक्टर सम कर दो उस स्पेसिफिक क्वांटिटी का। तो ये किसके लिए निकाल रहे हैं, पोटेंशियल के लिए। मान लो किसी एक सिस्टम में ढेर सारे चार्जेस है, हर चार्जेस अपना अपना स्पेसिफिक पोटेंशियल की वैल्यू निकालेगा, मतलब चार्ज वन की जो वैल्यू होगी पोटेंशियल की वैल्यू उसकी कितनी होगी, we one, charge to की we to, charge three की we three से लेकर अ, अगर मैं कहता हूँ क्यू एन चार्ज है, एन नंबर का चार्ज है, तो उसके लिए कितना हो जाएगा वी एन। तो ऐसे ढेर सारे नंबर ऑफ चार्जेस हैं, उन सब की स्पेसिफिक क्या रहेगी, उन सब की स्पेसिफिक पोटेंशियल की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट रहेगी। अगर मैं कहता हूँ एक सिस्टम के अंदर ढेर सारे चार्ज है, उनके वजह से नेट पोटेंशियल की वैल्यू क्या निकल के आ रही है, तो आपको मालूम होनी चाहिए, वो आएगी v which is equal to three, <laughs> एक second, v which is equal to v1 plus v2 plus v3 से लेकर vn तक के। समझ में आया सबको? तो मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद आप लोग को पूछा जा सकता है इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है। इक्विपोटेंशियल सरफेस एक ऐसे टाइप का इमेजिनरी सरफेस है जो कि ये बताता है कि यार उस स्पेसिफिक सरफेस के अंदर कहीं पे भी पोटेंशियल की वैल्यू सेम है। समझ में आया? मान लो मेरा ये हाथ जो है ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है, यहाँ पे भी पोटेंशियल की वैल्यू वही, यहाँ पे भी वैल्यू वही, यहाँ पे भी वैल्यू वही, यहाँ पे भी वैल्यू वही। क्लियर है भाई यहाँ तक के? और याद रखना इक्विपोटेंशियल सरफेस हमेशा थ्री डी सरफेस के लिए होता है और यहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू सेम या फिर कांस्टेंट रहती है। अब मैं अगर कहता हूँ कि यार मान लो अगर एक पॉइंट चार्ज है, पॉइंट चार्ज के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से आउटवर्ड बनेगी, तो इसके लिए इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा बनेगा, स्फेरिकल। अगर मैं कहता हूँ लीनियर चार्जेस है तो उसके लिए इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा बनेगा, सिलेंड्रिकल। अगर मैं कहता हूँ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, सीधी सीधी इलेक्ट्रिक फील्ड आ रही है, तो उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए स्पेसिफिकली इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे बनेंगे, प्लेन इक्विपोटेंशियल सरफेस बनेंगे। तो ये याद रखना एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इक्विपोटेंशियल सरफेस की प्रॉपर्टी एग्जाम में बेशक आ सकती है। सबसे पहली प्रॉपर्टी यही कहती है कि बेसिकली इक्विपोटेंशियल सरफेस में अगर आप किसी भी स्पेसिफिक चार्ज को ए पॉइंट से बी पॉइंट पर लेकर जाते हो तो क्या कोई स्पेसिफिक वर्क डन लगेगा? नहीं लगेगा, क्योंकि पोटेंशियल की वैल्यू सेम है। तो ये हो गया आप लोग का सेकंड प्रॉपर्टी। फर्स्ट प्रॉपर्टी ये कहती है कि यार मान लो किसी एक टेस्ट चार्ज को यहां से उठाकर यहां लेकर आते हो, तो जहां से उठाकर पहले लाए थे वहां की वैल्यू और जहां पर लेकर चले गए वहां की वैल्यू में कोई चेंजेस है कि नहीं है? बराबर है ना भाई, यहाँ पे भी वी की वैल्यू उतनी है, यहाँ पे भी उतनी है। इस वजह से डेल we की वैल्यू जीरो आती है और साथ ही साथ एक्सटर्नल वर्क डन की वैल्यू भी जीरो आती है, क्योंकि इक्विपोटेंशियल सरफेस में कहीं से भी कहीं लेकर चल जाओ बिना कोई एक्सटर्नल वर्क डन लगाए चार्ज इधर से उधर जा सकता है। इसके अलावा अगर मान लो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इलेक्ट्रिक फील्ड के हमेशा परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इक्विपोटेंशियल सरफेस बनता है, और याद रखना इक्विपोटेंशियल सरफेस कभी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करता है। और यहाँ पे आप लोग जैसे देख पा रहे होंगे ये पॉइंट चार्जेस के बीच में इक्विपोटेंशियल सरफेस इस तरीके से दिखता है, और ये आप लोग को लाइक चार्जेस के बीच में मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव के बीच में इक्विपोटेंशियल सरफेस कुछ ऐसे दिखाई देता है। इसके बाद आप लोग को ना एक बेसिक फॉर्मूला मालूम होना चाहिए, रिलेशन बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल क्या होता है। देखो डायरेक्टली कंक्लूड करके बता दे रहा हूँ, del V which is equal to minus E dot D R या ई डॉट डी एल या ई डॉट कुछ भी, मतलब आप लोग को मालूम होना चाहिए स्पेसिफिक एंटिटी क्या है। जैसे यहाँ पे हम लोगों ने इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो डी आर दी है, तो यहाँ हम लोगों ने डी आर ले लिया, कई जगह पे एल दे देते हैं, तो याद रखिएगा बेसिक फॉर्मूला क्या है, V which is equal to minus E dot D R या ई डॉट एल। क्लियर दोस्तों, कई जगह पे यहाँ पे पॉजिटिव रहता है, वो कंडीशन के ऊपर डिपेंड है और कुछ भी नहीं। तो इसके थ्रू तुम लोग यार कर क्या सकते हो कि जब भी मान लो तुम्हारे पास, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दी हुई है, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है तुम्हारे पास या डिस्टेंस गिवन है, और बेसिकली तुम लोग को कैलकुलेट करना है पोटेंशियल की वैल्यू, तो तुम लोग यार पोटेंशियल को कन्वर्ट कर सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड की मदद से, या फिर अगर आप चाहो तो इसका एक अपग्रेडेड कॉन्सेप्ट और समझा देता हूँ, वो है पोटेंशियल ग्रेडियंट। पोटेंशियल ग्रेडियंट ये कहता है कि यार स्पेसिफिक पॉइंट टू पॉइंट, मान लो यहाँ से लेकर यहाँ, यहाँ पे पोटेंशियल की वैल्यू डिफरेंट, यहाँ पे डिफरेंट, यहाँ पे डिफरेंट, यहाँ पे डिफरेंट। आप कह रहे क्या हो भैया, मतलब ये, ये पोटेंशियल की वैल्यू डिस्टेंस के वजह से चेंज होते हुए चलती है, that is the potential gradient. मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर है। और पोटेंशियल ग्रेडियंट की वैल्यू होती है E which is equal to minus del V या V upon D. Clear दोस्तों, ये डी क्या है, डी डिस्टेंस है। क्लियर दोस्तों, वी क्या है, पोटेंशियल है, ई क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो देखो यार रिलेशन बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल ग्रेडियंट का फॉर्मूला सेम ही है यार, बस इसकी वैल्यू को नीचे ले लो और आप लोग का ये पोटेंशियल ग्रेडियंट बन जाएगा और ये relation between electric field and potential. तो बेसिक सी बात है यार कि अगर आप लोग के पास मान लो, अ, वही वी की वैल्यू गिवन है, डिस्टेंस की वैल्यू गिवन है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कैलकुलेट करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बाद में फिर पुट करना है फोर्स निकालने के लिए, तो थोड़ा न्यूमेरिकल को जब आप लोग यार आगे जाके एग्जामिन करोगे तो आप लोग को ना छोटे-छोटे फॉर्मूले बहुत काम आएंगे। क्लियर दोस्तों, इसमें ज्यादा गहराई में ना जाए, ज्यादा टेंशन ना ले, इससे ज्यादा आप लोग को ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं, अगला टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ये है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी ये कहती है that is the changing in potential energy of a system which is always equal to the negative of work done by electrostatic force. हाँ या ना, मतलब क्या, तो बेसिक सी बात करूं तो changing in potential energy which is equal to negative of work done applied by electrostatic force. समझ में आया सबको? तो यार इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इसलिए du which is equal to आप लोग का माइनस, अ, डब्ल्यू ई एल हो जाएगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, समझ में आया? तो जिस तरफ इलेक्ट्रोस्टैटिक वर्क डन लग रहा होगा उसके तरफ अपोजिट में एक्सटर्नल वर्क डन लग रहा होगा। तो सीधी सिंपल बात, अगर ये negative of electrostatic work done है तो एक्सटर्नल वर्क डन के लिए पॉजिटिव में बना लेंगे। बेसिक से अगर मैं बात अगर आप लोग को कहूँ, ज्यादा कंफ्यूज ना हो तुम लोग, न्यूमेरिकल जब भी सॉल्व करोगे तो उस टाइम पे आप लोग बस दिमाग में ये रखना कि डीयू की value which is equal to negative of डब्ल्यू होती है, डब्ल्यू मतलब वर्क डन। क्लियर दोस्तों, ज्यादा कंफ्यूज ना होना। अब याद रखिएगा जब भी तुम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करते हो स्पेसिफिकली चार्जेस के लिए, तो वो सिंगल चार्ज के लिए वैल्यू कभी निकल के नहीं आएगी, आपको सिस्टम ऑफ चार्जेस के लिए चाहिए, मतलब क्या दो या दो से ज्यादा चार्जेस। क्लियर है? तो चलिए यार इस स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। देखो यार हम लोग क्या कर रहे हैं, दो चार्जेस को इन्फिनिटी से उठा के लेकर आ रहे हैं। समझ लो सिबलिंग्स है, आ, समझ लो यार ये भाई है और ये बहन है। तो भाई ने देखा कि यार इस एरिया में आइसक्रीम रखी हुई है, तो भाई यहाँ से उठकर यहाँ पे डायरेक्टली आ गया। कोई रोकने वाला था कि उस टाइम? नहीं। कोई देख रहा था कि नहीं देख रहा था। तो भाई आसानी से यहाँ से उठकर यहाँ पे आ गया। अब बहन को पता चला कि वहां पे भी आइसक्रीम है, तो बहन क्या करी, यहाँ से उठकर यहाँ पे आई। तो जब बहन आई होगी तो क्या आसानी से आई होगी? नहीं, भाई जंग छेड़ दिया होगा, है ना, भगाने की कोशिश कर रहा होगा उसको, बिल्कुल सही। तो जब स्पेसिफिकली पहले चार्ज को लेकर आया गया तो सिस्टम में कोई चार्ज पहले से प्रेजेंट था नहीं, इस वजह से उसको रोकने वाला टोकने वाला कोई था नहीं, तो किसी भी टाइप का वर्क डन लग नहीं रहा था। तो यहाँ पे जब टेस्ट चार्ज को यहाँ से उठाकर यहाँ लेकर आया गया तो इस पे कोई एक्सटर्नल वर्क डन नहीं लगा। लेकिन जब दूसरे चार्ज को लेकर आया गया तो पहला चार्ज वहां पे पहले से प्रेजेंट था, इस पॉइंट चार्ज पे लगा रहा था, इसको डिस्प्लेस करने की कोशिश कर रहा था। इस वजह से यहाँ पे आप लोग ऑब्जर्व करते हो कि सेकंड चार्ज पे एक्सटर्नल वर्क डन लगता है। तो ये कॉन्सेप्ट आप लोग याद रखना, और इस स्पेसिफिक टेस्ट चार्ज को यहाँ पे बैठा के रखना है, तो उतना ही फोर्स यहाँ पे लगाना पड़ेगा जितना ये टेस्ट चार्ज इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के फॉर्म पे लगा रहा है। समझ में आया? जिसकी वजह से ये चार्ज यहीं पे बैठा रहेगा। तो आखिर कितना इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी लगता है यहाँ पे? वो लगता है U which is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R. मेरे ख्याल से यहाँ तक क्लियर है, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर आपसे कोई कहे कि यार एक सिस्टम ऑफ चार्जेस है, ढेर सारे चार्जेस एक सिस्टम के अंदर प्रेजेंट है, बताओ पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू कितनी होगी, सीधी सिंपल बात, U which is equal to U one plus U two plus U three. अरे सुपर पोजिशन कर दिया और कुछ भी नहीं। इसके अलावा एक और काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो ये है कि electrostatic potential energy of a dipole की वैल्यू बताए। मतलब क्या, एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, दिख रही है आपको, यहाँ पे मैंने एक डायपोल को रख दिया और जानबूझ के इस डायपोल को मैंने टिल्ट कर दिया एक स्पेसिफिक एंगल थीटा टू से। पहले एंगल थीटा वन बना रहा था इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ, अब बना रहा है एंगल थीटा टू। तो आपको पता करना है कि कितना पोटेंशियल की एनर्जी यहाँ पे जनरेट हुई। अब आप कहोगे कि भैया एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में अगर किसी डायपोल को रखेंगे तो यहाँ पे तो एक्चुअल में टॉर्क लग रहा होगा बेशक। तो देखो एक्चुअल में ये इस तरीके से रोटेट हो रहा था, कितना टॉर्क लग रहा था, पी क्रॉस ई, मतलब पी साइन थीटा। मैं क्या कर रहा हूँ, जिस तरफ ये घूम रहा है उसके अपोजिट में जानबूझ के एक्सटर्नल वर्क डन लगाने की कोशिश कर रहा हूं, और उसके वजह से कितना पोटेंशियल एनर्जी इस स्पेसिफिक डाइपोल में निकल कर आएगा, वो आएगा आप लोग का U which is equal to minus P E, और डॉट प्रोडक्ट है इसलिए minus P E cos theta हो जाएगा। क्लियर भाई? आप लोग को मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि, कि पोटेंशियल एनर्जी और टॉर्क की वैल्यू मिनिमम कहाँ पे हो रही है और मैक्सिमम कहाँ पे हो रही है, किस एंगल पे हो रही है, 90 डिग्री पे या फिर 0 डिग्री पे। तो ये मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ये आप लोग का छोटा सा होमवर्क। इसके बाद एक और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे निकल के आता है, वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग क्या होती है। आइए जानते हैं। A field which is inside the cavity of the conductor is always zero and it remain shield from the electric field which is known as electrostatic shielding. मतलब क्या, मान लो जैसे आप देख रहे होंगे ये कार है, दिख रही है सबको, वाह क्या कार बनाया भैया।
ये कार है, मान लो इसकी विंडो पूरी तरीके से क्लोज है। क्लियर दोस्तों? अगर ये पूरी तरीके से क्लोज है मतलब कि अंदर जो बैठा हुआ है एक किस्म से पूरी तरीके से क्लोज कार के अंदर बैठा हुआ है। मान लो कि बिजली गिरती है, क्लियर यहाँ तक कि जैसी बिजली गिरेगी इसमें तो बेसिक सी बात है कि बिजली गिरने के वजह से होगा क्या, जितनी भी इलेक्ट्रिक फील्ड थी या जो चार्जेस आए थे वो सरपास होते हुए जमीन पे चल जाएंगे, हाँ या ना। तो मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पे जो स्पेसिफिकली कार जो है एक किस्म से शील्ड प्रोवाइड करके रखी, अंदर बैठा है उसके लिए। बेसिक सी बात है, यही कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का कहता है कि कंडक्टर के अंदर एक्चुअल में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो रहती है, लेकिन अगर मैं इस कार की विंडो ओपन कर देता हूं तो क्या होगा, चार्जेस को अंदर जाने का मौका मिल पाएगा और उस टाइम पे तो खेल ही खत्म हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक कि तुम लोगों को क्लियर है कि बेसिक सी बात है, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का फिनोमेना ये कहता है किसी भी कंडक्टर के अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जीरो होती है, जो एक किस्म से शील्ड प्रोवाइड करके रखती है उसके अंदर में जो भी प्रेजेंट है उसके लिए। क्लियर भाई? तो कंडक्टर के अंदर अगर आपको रख दे और बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड दौड़ाए तो आपको कुछ नहीं होगा, बाहर ही बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड चल जाएगी। ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का कॉन्सेप्ट। अगला आप लोग का टॉपिक है वो है डायइलेक्ट्रिक क्या होता है। तो डायइलेक्ट्रिक क्या है, बेसिक सी बात है, डायइलेक्ट्रिक एक ऐसे टाइप का नॉन कंडक्टिंग सब्सटेंस है, या मैं कह सकता हूँ इंसुलेटिंग मटेरियल के टाइप में होता है। क्लियर दोस्तों? तो आप लोग को मालूम होगा डायइलेक्ट्रिक हम लोग पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच में यूज करते हैं, I hope आप लोग को पता होगा। इसी के साथ साथ डायइलेक्ट्रिक वर्ड आप लोगों ने गॉस लॉ की कौन सी एप्लीकेशन में सुने थे, ये कॉमेंट बॉक्स बताना। इसके बाद अगला होता है पोलराइजेशन का फिनोमेना। पोलराइजेशन का फिनोमेना आप लोग को पता होगा, किसी भी एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल को मान लो, ये आप लोग का एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल है। क्लियर दोस्तों? इस डायइलेक्ट्रिक मटेरियल को मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, जैसे दिख रही है आपको ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ जा रही होगी, हाँ है ना। तो अभी के टाइम पे तो ये जो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल है न्यूट्रल है, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो इसके अंदर पोलराइजेशन चालू हो जाएगा। पोलराइजेशन का मतलब क्या, न्यूट्रल मटेरियल के अंदर जितने पॉजिटिव नेगेटिव है वो सेपरेट होने लग जाएंगे। किसके तरफ जाने लग जाएंगे, जिस तरफ में प्लेट है उसके अपोजिट तरफ। मतलब ये पॉजिटिव चार्ज की प्लेट आपको दिख रही है तो इस तरफ में सारे नेगेटिव आ जाएंगे, और यहाँ पे नेगेटिव दिख रहे हैं तो यहाँ सारे पॉजिटिव उस स्पेसिफिक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल के आ जाएंगे। क्यों? ड्यू टू दी पोलराइजेशन की वजह से। तो पोलराइजेशन एक काफी इंपॉर्टेंट फिनोमेना है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अब आप कहोगे भैया सिर्फ ये डायइलेक्ट्रिक मटेरियल में ही लगता है, नहीं, मान लो ये प्लेट के बीच में एयर है तो एयर का मॉलिक्यूल भी होगा, हाँ या ना। तो मान लो ये एयर का मॉलिक्यूल है, तो एयर का मॉलिक्यूल भी अभी एक किस्म से न्यूट्रलाइज है, तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल है। अब होगा क्या, बेसिक सी बात है, ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल में अपने आप पोलराइजेशन होगा, पॉजिटिव नेगेटिव जो उसके अंदर प्रेजेंट होंगे सेपरेट हो जाएंगे प्लेट्स के अकॉर्डिंग। इस तरफ नेगेटिव आ जाएगा, इस तरफ पॉजिटिव आ जाएगा। और इस वजह से होगा क्या दोस्तों, इस वजह से होगा ये कि ये जो स्पेसिफिक, अ, एयर का मॉलिक्यूल है ब्रेक डाउन हो जाएगा। क्लियर दोस्तों? तो ये जो ब्रेकडाउन का कॉन्सेप्ट है ड्यू टू दी पोलराइजेशन, ये कहीं ना कहीं कैपेसिटर की कैपेसिटेंस को अफेक्ट करता है, इसके बारे में आगे समझेंगे। अब कैपेसिटर की बात हो ही गई तो आइए जान लेते हैं कि कैपेसिटर होता क्या है। तो कैपेसिटर एक ऐसे टाइप का डिवाइस है जो अपने अंदर एनर्जी को स्टोर करके रखता है in the form of electrical energy या फिर in the form of charges. अब किसी भी स्पेसिफिक कैपेसिटर की कैपेसिटी को पता करना है कि कितने चार्जेस को अपने अंदर स्टोर करके रख सकता है वो, तो उसको पता करने के लिए आप लोग उसकी कैपेसिटेंस कैलकुलेट करते हो। तो अगर कैपेसिटेंस की वैल्यू कम है इसका मतलब कि कैपेसिटर छोटा है, अगर कैपेसिटेंस की वैल्यू ज्यादा है इसका मतलब कि यार कैपेसिटी ज्यादा है चार्जेस स्टोर करने की, मतलब बड़ा कैपेसिटर होगा। और यहीं से एक और काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट निकल के आता है, वो है Q directly proportional to V, और प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हटाने पे आता है C, और यही C को कहते हैं कैपेसिटेंस। मतलब क्या, Q which is equal to CV या C which is equal to Q by V। इसके थ्रू आप लोग कभी भी किसी भी स्पेसिफिक कैपेसिटर का कैपेसिटेंस निकाल सकते हैं। तो जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कैपेसिटर्स आप लोग को यहाँ पे दिख रहे हैं। अगर आप लोग को पता है तो आप लोग एक काम करना, नंबर 1 2 3 4 5 यहाँ पे बताना जरा कौन कौन से कैपेसिटर है। इसके अलावा अगर आप लोग को नहीं पता है तो मैं बताना चाहता हूँ कि यार कैपेसिटेंस की ऐसा यूनिट फैरेड होती है। इसके अलावा आप लोग के सिलेबस में आपको दो टाइप के कैपेसिटर पढ़ना है, एक है स्फेरिकल कैपेसिटर और दूसरा है parallel plate capacitor. Spherical capacitor की कैपेसिटेंस होती है four pi epsilon naught R, और ये आर की वैल्यू अगर आप लोग रख दोगे तो किसी भी स्पेसिफिकल कैपेसिटर की वैल्यू आप लोग उसकी कितनी कैपेसिटेंस है वो कैलकुलेट कर पाओगे। मान लो अगर अर्थ अर्थ खुद में एक किस्म से कंडक्टर की तरह बिहेव करती है, तो मान लो अर्थ खुद एक कैपेसिटर की तरह है, तो अर्थ की कैपेसिटेंस निकालना तो अर्थ का रेडियस रखो और उसका कैपेसिटेंस निकाल लो। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि अर्थ की कैपेसिटेंस कितनी है, इसको आप लोग ज्यादा अच्छे से ध्यान देना। तो चलिए बात करते हैं पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की। तो जैसे आप देख रहे होंगे दो प्लेट्स है, एक तरफ में पॉजिटिव प्लेट, एक तरफ में नेगेटिव प्लेट। पॉजिटिव प्लेट की जो सरफेस चार्ज डेंसिटी होगी वो कितनी होगी, पॉजिटिव सिग्मा वन होगी, और नेगेटिव प्लेट की जो सरफेस चार्ज डेंसिटी होगी वो कितनी होगी, माइनस ऑफ सिग्मा टू होगी। हाँ या ना। इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रही होगी, बेशक जा रही होगी। पहली वाली प्लेट क्या अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड बना रही होगी इस तरफ, बेशक बना रही होंगी। इस इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या कहेंगे, E1। क्यों? क्योंकि प्लेट नंबर वन की वजह से प्रोड्यूस हो रही है। और सेकंड वाले पे इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही होगी किस तरफ, अंदर की तरफ, इस तरीके से, हाँ या ना। क्योंकि नेगेटिव आप लोग की मैं कह सकता हूँ प्लेट है ना, इस वजह से। तो इसलिए आप लोग ऑब्जर्व कर रहे होंगे कि अगर मैं कहता हूं कि इन दोनों प्लेट्स के बीच में बताइए पहले वाली प्लेट की इलेक्ट्रिक फील्ड और दूसरी वाली प्लेट की इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या डायरेक्शन है, तो पहली वाली प्लेट का इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है E1 का इस तरफ और E2 का भी इस तरफ। इस वजह से कंफ्यूज मत होना कि दोनों का एक ही डायरेक्शन नहीं। ये प्लेट का इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से बन रहा है और इसका इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा अंदर की तरफ बन रहा है, और अंदर में अगर देखा जाए तो दोनों का डायरेक्शन एक ही तरफ दिख रहा है, तो कंफ्यूज नहीं होना इसके बीच में। तो ये है आप लोग का पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। कैसे इसको बनाया जा रहा है, तो सीधी सिंपल बात है, दो प्लेट्स लिए आप लोगों ने, दो प्लेट्स को यहाँ पे कनेक्ट कर दी बैटरी से, इस तरफ से पॉजिटिव एंड से पॉजिटिव चार्जेस यहाँ चल जाएंगे, नेगेटिव एंड से नेगेटिव चार्जेस चल जाएंगे, इन दोनों के बीच में एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगी। समझ में आया दोस्तों? मुझे एक बात बताना, थोड़ा सा यार ऑफ टॉपिक पूछ रहा हूँ, बट आप बताना कि यहाँ पे कौन सा करंट प्रोड्यूस होता है जिसको मैक्सवेल भैया ने समझाए थे, कमेंट बॉक्स में बताएं। तो अगर आपसे कोई कहता है कि यार दोनों प्लेट में कितना इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, तो गॉस लॉ की सेकंड एप्लीकेशन में अपन ने पढ़े थे, यहाँ पे हो रहा है sigma upon two epsilon naught, यहाँ पे भी sigma upon two epsilon naught. दोनों प्लेट के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बन रहा है वो कितना आता है, वो आता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ना कि टू एप्सिलॉन नॉट. इसके साथ साथ कोई भी आपसे पूछ सकता है कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या है, तो वो आती है A epsilon naught by D. काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो याद रखिएगा। और ए क्या है यहाँ पे, एरिया है। इसके अलावा अगर आपसे कोई पूछता है कि यार मान लो इस प्लेट के बीच में मैंने एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल रख दिया, क्लियर है, माइका वगैरह एक इंसुलेटिंग मटेरियल। तो बताइए अब कैपेसिटेंस में कुछ चेंजेस आएगा क्या? बेशक आएगा। कभी भी याद रखना पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच में डायइलेक्ट्रिक मटेरियल इंट्रोड्यूस करने की वजह से जो पहले इलेक्ट्रिक फील्ड पैरेलल प्लेट के बीच में बह रही थी वो थी ई, और जैसे ही डायइलेक्ट्रिक इंट्रोड्यूस कर दिया गया तो उसके वजह से, उसके इन्फ्लुएंस के वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो अब हो जाएगी ई बाय के, और के क्या होता है? डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो याद रखिएगा। तो मैंने क्या करा, इस पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीचों बीच एकदम एंटायर स्पेस में एक डायइलेक्ट्रिक मटेरियल इंट्रोड्यूस कर दिया। डायइलेक्ट्रिक मटेरियल है तो न्यूट्रल होगा ये, लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में या प्लेट के इन्फ्लुएंसेस में आएगा, चार्ज प्लेट के इन्फ्लुएंसेस में, तो यहाँ पे पोलराइजेशन हो जाएगा। इस वजह से आप देख रहे होंगे कि यार इस तरफ में डायइलेक्ट्रिक मटेरियल के यहाँ पे आप लोग को सिग्मा आई नेगेटिव वाला दिख रहा होगा और इधर में पॉजिटिव सिग्मा आई दिख रहा होगा, और आप लोग अच्छे से ऑब्जर्व कर रहे होंगे डायइलेक्ट्रिक मटेरियल के अंदर में इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो जा रही होंगी जो कि एक्चुअल इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में। तो अगर आपसे कोई भी कहता है कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना प्रोड्यूस हो रहा है तो वो हो रहा है आप लोग का E net which is equal to E naught minus E I। समझ में आया? और अगर आपसे कोई स्पेसिफिकली पूछता है कि ई नेट की वैल्यू क्या है तो आप कहोगे ई नॉट बाय के, जो इलेक्ट्रिक फील्ड दौड़ रही है अपॉन के, अपॉन के क्या है? That is the dielectric material. मैंने भी आपको समझाया ना, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, सॉरी, मैंने भी आपको समझाया ना, जितना स्पेस यहाँ पे ऑक्यूपाई करेगा उतनी जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ई बाय के से रिप्लेस हो जाएगी। तो आप में से काफी सारे लोग के दिमाग में कंफ्यूजन आ रहा होगा कि जो इंड्यूस्ड सरफेस चार्ज डेंसिटी की वैल्यू ये कितनी निकल के आ रही है। तो डेरिवेशन के फॉर्म में हम लोगों ने इसको पहले कैलकुलेट कर चुके हैं। तो जो इंड्यूस्ड सरफेस चार्ज डेंसिटी की वैल्यू आती है वो आती है सिग्मा ब्रैकेट में one minus one by K. Clear दोस्तों यहाँ तक के? और के की वैल्यू क्या है? Dielectric constant. इसके अलावा याद रखिएगा वही मैंने आपको समझाया कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ई नॉट बाय के होगी, और जो पोटेंशियल डेवलप हो रहा है वी की जगह पे क्या हो जाएगा? वी बाय के हो जाएगा, खत्म कहानी, क्योंकि डायइलेक्ट्रिक मटेरियल आ गया। अब देखो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखे थे सी की वैल्यू क्या आती है? A epsilon naught by D. तो सीधी सिंपल बात, डायइलेक्ट्रिक मटेरियल इंट्रोड्यूस करने की वजह से जो कैपेसिटेंस है उसकी वैल्यू हो जाएगी K A epsilon naught by D. तो ये आप लोग का पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस जो कि डायइलेक्ट्रिक के वजह से इंट्रोड्यूस होने की वजह से इसमें चेंजेस आए। इसी के साथ साथ बेसिक सी बात है कि आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि एनर्जी कितना स्टोर्ड रहता है किसी कैपेसिटर के अंदर। तो देखो क्लास ट्वेल्थ में भी आप लोग को इसमें डीप में पढ़ना नहीं था, बेसिक सी बात है एग्जाम में इसके ऊपर फॉर्मूला ही आएगा। तीन फॉर्मूले बनते, फॉर्मूले रट के चल जाना है, एग्जाम में यही काम आएंगे। तो तीन फॉर्मूले होते हैं, एक होता है हाफ क्यू वी, दूसरा होता है हाफ सी वी स्क्वायर और तीसरा होता है Q square by two C. तो ये तीनों फॉर्मूले आप लोग को पता होना चाहिए, ये एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर के फॉर्मूले। इसके अलावा आपसे कोई भी पूछ सकता है कि यार कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर के बारे में बताओ, मतलब क्या हमने क्या करे, मान लो डिफरेंट डिफरेंट कैपेसिटर थे उनको लिए और सीरीज में इस तरीके से कनेक्ट कर दिए बैटरी के साथ। तो इस टाइम पे होता क्या है, जब भी सीरीज में कैपेसिटर कनेक्टेड रहते तो जो चार्जेस उसमें दौड़ रहे बैटरी की वजह से वो सेम रहेंगे, हर स्पेसिफिक कैपेसिटर में सेम जाएंगे।
लेकिन हर कैपेसिटर का पोटेंशियल की वैल्यू डिफरेंट रहती है, सीरीज का मेजर कॉन्सेप्ट है। इस वजह से जो एक्चुअल में यहाँ पे जो नेट कैपेसिटेंस की वैल्यू निकल कर आती है वो आती है आप लोग की one upon C equivalence which is equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three और एन नंबर लगा दिए मतलब वन अपॉन सी एन तक के। क्लियर दोस्तों? तो नेट कैपेसिटेंस की वैल्यू यहाँ पे अपॉन के फॉर्म में आती है सीरीज में। और यहाँ पैरेलल की अगर बात करूं तो देखो पैरेलल में क्या हो रहा है दोस्तों, पैरेलल में इस तरीके से कैपेसिटर को कनेक्ट कर दिया गया, यहाँ से बैटरी लगाई गई, तो देखो ब्रांचेस में यहाँ पे करंट डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, और जब भी करंट ब्रांचेस में डिस्ट्रीब्यूट होगा तो चार्जेस भी डिस्ट्रीब्यूट होंगे, और जब भी चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट होंगे तो चार्जेस यहाँ पे डिफरेंट हो जाएंगे। तो याद रखना पैरेलल के कॉन्सेप्ट में चार्जेस यहाँ पे डिफरेंट रहते हैं और पोटेंशियल की वैल्यू सेम रहती है। इस वजह से जो नेट कैपेसिटेंस की वैल्यू आती है वो आती है C equivalence which is equal to C one plus C two से लेकर मान लो C N number of capacitor यहाँ पे कनेक्टेड है उनका कैपेसिटेंस। तो इस तरीके से आप लोग नेट कैपेसिटेंस सीरीज और पैरेलल का निकाल सकते हो। तो मेरे ख्याल से तुम लोग को यहाँ तक ये सारी चीजें क्लियर है। अगला टॉपिक आप लोग देख रहे होंगे, अगला टॉपिक है वैन डी ग्राफ जनरेटर। तो <laughs> अगर आप लोगों ने यार मिस्टर बीन का एक एपिसोड देखे होंगे तो उसमें मिस्टर बीन एक बॉल रहती है, उस पर हाथ रखने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से उनके बाल ऊपर उड़ नहीं पाते वाला एपिसोड शायद आपने देखे होंगे। तो मिस्टर बीन के आने से पहले एक दीदी रहती है, उनके बाल भी कुछ इस तरीके से उड़ते रहते हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि एक्चुअल में जो बॉल दिख रही है ये चार्ज्ड बॉल है, इसके ऊपर सारे पॉजिटिव चार्ज इस तरीके से स्प्रेड आउट है, तो जब भी इसको कोई टच करेगा तो उनके बाल खड़े हो जाएंगे। तो ये जो एक्चुअल में वहां पे मिस्टर बीन के एपिसोड में भी दिखाया गया था, ये एक्चुअल में वैन डी ग्राफ जनरेटर। तो वैन डी ग्राफ जनरेटर करता क्या है? तो ये किस्म का जनरेटर है जो, जो कि एक्चुअल में स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। तो वैन डी ग्राफ जनरेटर में एक स्फेरिकल कंडक्टिंग शेल होता है, जहां पे वो दीदी ने हाथ रखी हुई थी। ये जो शेल है इसकी बात हो रही है। जैसे अगर आप लोग अच्छे से देखो तो ये वाला डायग्राम दिख रहा होगा, ये शेल का डायग्राम है, या फिर इसका एक थ्री डी डायग्राम देखें तो ये शेल है आप लोगों को। क्लियर दोस्तों? इसके साथ साथ याद रखना वैन डी ग्राफ जनरेटर में दो पुली होती है, यहाँ पे एक पुली ये दिख रही, दूसरी पुली ये दिख रही, दोनों पुली के बीच में एक एंडलेस बेल्ट लगा हुआ है, जिसके वजह से ये मतलब रोटेट होगा। क्लियर दोस्तों? और साथ में जो लोअर पुली है वहां पे एक्चुअल में एक मोटर कनेक्टेड है, जिस वजह से यहां से ये कंटिन्यूअसली मूव करते रहेगी। यहाँ पे आप लोगों ने इसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया इस तरीके से, और जितने भी नेगेटिव चार्ज है वो ग्राउंड पे चल जाएंगे, और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे इस तरीके से इससे कनेक्टेड है। अच्छे से ऑब्जर्व करो, देखो यहाँ से इस तरीके से इससे कनेक्टेड है, तो अगर यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस आएंगे तो ये घूम रहा है ना, ये बेल्ट जो ये घूम रहा है, रोटेट कर रहा है, तो जितने भी चार्जेस है ये ऊपर जाने की कोशिश करेंगे कुछ इस तरीके से। देखो मान लो ये यहाँ से आपने बैटरी कनेक्ट करा, नेगेटिव चार्ज तो इधर चलेगा, पॉजिटिव चार्ज इससे टच हो रहे हैं, तो होगा क्या, ये रोटेट कर रही है ऊपर की तरफ इस तरीके से, तो होगा ये कि यार इससे पॉजिटिव चार्जेस यहाँ पे अटैच होते जाएंगे और धीरे धीरे ऊपर होते जाएंगे, तो बेल्ट से ऊपर जाते जाएंगे। यहाँ पे जो आप लोग को स्फेरिकल शेल दिख रहा है, यहाँ पे चार्जेस पूरी तरीके से स्फेरिकल शेल के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट होने लग जाएंगे। तो होगा क्या, बेसिकली सीधी सिंपल बात है, पुली के वजह से जितने भी यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस है वो ऊपर स्फेरिकल शेल में आकर सिमट जा रहे हैं। मेरे ख्याल से तुम लोग को यहाँ तक की सारी चीजें क्लियर हुई, बेसिक सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट है और कुछ भी नहीं है। तो होगा क्या, यहाँ पे धीरे धीरे करके एक्सेसिव चार्जेस आएंगे, एक्सेसिव चार्जेस आएंगे, बहुत सारे कंटिन्यूअस चार्जेस आते जाएंगे और स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जनरेट हो जाती है। तो इस तरीके से स्पेसिफिकली यहाँ पे वर्क करता है। तो मेरे ख्याल से आप लोग को क्लियर है। और यहाँ पे होगा क्या, जब आप लोग के स्पेसिफिकली ज्यादा, बहुत ज्यादा हाई पॉजिटिव चार्जेस आकर यहाँ पे स्प्रेड आउट होगा, तो यहाँ से इस तरीके से इलेक्ट्रिक एनर्जी आप लोग को देखने मिलेगी। आप लोगों ने देखे होंगे कुछ डायग्राम्स वगैरह जिसमें इस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे निकलते हुए दिखती है, that is the corona discharge. तो मेरे ख्याल से तुम लोग को यहाँ तक की सारी चीजें क्लियर हो गई हो। इसके बाद कुछ आप लोग को मैं MCQs अब होमवर्क पे दे रहा हूँ और ये आप लोग को ईमानदारी से करना है, कोई बहुत ज्यादा टफ नहीं है, इस वजह से मैं आप लोग को कवर अप नहीं करा रहा हूँ याले, तो ये आप लोग को खुद से करना है। सबसे पहला है inside a hollow charge spherical conductor the potential is what, बताइए। चार ऑप्शन है, इसका आंसर करें पॉज करके, और होप सो आप लोगों ने सही आंसर करे होंगे। इसका सही आंसर है ए, जो कि आएगी वैल्यू कांस्टेंट। तो अगला क्वेश्चन है two small sphere each carry a charge Q placed r meter apart. If one of the sphere is taken around the another in a circular path of the radius r, the work done will be equal to what? चार ऑप्शन से आंसर करें पॉज करके, तो जिसका सही आंसर निकल के आएगा वो आया होगा डी। क्लियर दोस्तों। इसके बाद अगला क्वेश्चन है द टू चार्ज स्फीयर जिसकी रेडियस आप लोग को गिवन है, कनेक्टेड है बाय द थिन वायर के through, no charge will be flow if they have. चार ऑप्शन से आंसर करें पॉज करके, और होप सो आप लोग का आंसर सही आया होगा, इसकी वैल्यू आएगी सेम पोटेंशियल। अगला आप लोग का है कि if a unit positive charge is taken out from a point charge to the another over the equipotential surface, हलवा क्वेश्चन है, गलत मत करना, चार ऑप्शंस आपके सामने और सही आंसर है कि किसी भी टाइप का कोई वर्क डन यहाँ प्रोड्यूस नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है कि a conductor with a positive charge, चार ऑप्शन आप लोग के पास यहाँ पे, बेसिक सा क्वेश्चन है, सीधी सिंपल बात है कि is always at the positive potential. अगला क्वेश्चन है if E is an electric field intensity of the electrostatic field, then electrostatic energy density is proportional to what? बताइए। इसके लिए आप लोग को इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला मालूम होना चाहिए। वो होता है आप लोग का D U I D V, और उसका फॉर्मूले की वैल्यू होती है हाफ एप्सिलॉन नॉट ई का स्क्वायर। यहाँ पे आप लोग डायरेक्टली देख रहे होंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी जो है एक्चुअल में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ई के स्क्वायर की वजह से, इस वजह से इसका आंसर बी होना था। अगला क्वेश्चन है the three particles each having a charge of 10 microcoulomb are placed at the corner of an equilateral triangle of the side 10 centimeter. The electrostatic potential energy of the system is what? Basic सा क्वेश्चन है, आंसर करें। इसका सही आंसर था 27 जूल। मैक्सिमम लोग जीरो कर रहे थे ना, गलत कर रहे थे। बेसिक सा आपको फॉर्मूला लगाना था जो, अ, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी का था। यहाँ पे तीन चार्जेस की बात हुई थी, इस वजह से net electric field 3 times of U की वैल्यू हो जाएगा। सारी वैल्यूज रखें, आंसर यहाँ पे करें। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि the two charges Q are placed at the distance of 2a and the third charge is minus 2q is placed at the midpoint, the potential energy of the system will be what? तो होप सो आप लोग का इसका आंसर निकल गया होगा। सिस्टम के लिए निकालने की बात हो रही है, मतलब इस तरीके से आप लोग के यहाँ पे दो चार्जेस हैं, इनके बीच में आप लोग को दिख रहा होगा मिड पॉइंट पर एक टू क्यू चार्ज प्रेजेंट है, तो आपको इनकी वैल्यू निकालना था। तो पहले इसके लिए आप लोग पोटेंशियल एनर्जी निकाल लोगे, फिर इसके लिए पोटेंशियल एनर्जी निकाल लोगे, दोनों की नेट वैल्यू कैलकुलेट करके आप बता दोगे, जो वैल्यू आएगी वो आपकी पोटेंशियल एनर्जी ऑफ सिस्टम के लिए वो इतना आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है the capacity of the parallel plate capacitor increases with, बताइए क्या होगा। बेसिक सा क्वेश्चन है, आंसर करें।
तो इसका आंसर आप लोगों ने सही कर दिए होंगे, तो पॉज करें और इसका आंसर करें। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आप लोग का, the capacity of the parallel plate condenser depend on, pause करिए, इसका भी आंसर करें। इसका जो आंसर आएगा that is the separation between the plate. तो अगला क्वेश्चन है आप लोग का कि on one plate the parallel plate capacitor is smaller than the other, then the charges on the smaller plate will be what, बताइए भाई। तो आपको बताना है कि छोटी प्लेट में कितने चार्जेस रहेंगे, कम रहेंगे, ज्यादा रहेंगे, इक्वल रहेंगे, डिपेंड करेंगे मीडियम पर। तो सीधी सिंपल बात है, इसका आंसर होना चाहिए था क्या, <laughs> इलेक्ट्रोस्टैटिक, सॉरी चार्ज की जो प्रॉपर्टी थी वहां पे आपने पढ़े होंगे कंजर्वेशन की प्रॉपर्टी, इस वजह से आप लोग का जो आंसर सी होना चाहिए, equal to the each other. तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कितने लोगों का आंसर सही आया और कितने लोगों ने मैक्सिमम क्वेश्चन सही अटेंड करें। और होप सो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल रहा। वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट में जरूर बताइएगा, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्त यारों तक के शेयर करने की कोशिश करें सो दैट उनकी भी हेल्प हो सके। तो एंड करता हूँ आज के इस वीडियो को। होप सो ये सीरीज आप लोग के लिए बेनिफिशियल रह रही होंगी। अभी काफी दिनों से मैं गायब था, तबीयत खराब चल रही थी यार बहुत ज्यादा, बट अभी मैं थोड़ा सा रिकवर हो चुका हूँ और कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी आप लोग के लिए सारा कंटेंट कवर अप करा सकूँ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय। पढ़ाई करते रहो, सदा सेक्सी रहो मेरे स्टूडेंट मेरी जान। Bye bye.